सो, अभी तक हम लोगों ने जो काम किया था ना वो सिर्फ कमांड लाइन के ऊपर किया था, मतलब हम लोग को कोई भी किसी भी टाइप का GUI नाम का चीज़ नहीं मिला। अब हम लोग को GUI के ऊपर काम करना है, मतलब अभी तक आप लोग क्या कर रहे थे, कमांड लाइन पे लिख रहे थे सब कुछ। ओके, अभी आप लोग के पास एक GUI मिलने वाला है जिसके ऊपर आपके पास टेक्स्ट बॉक्स आएंगे, आपके पास बटन्स आएंगे, आप उसके ऊपर क्लिक करके कुछ इवेंट्स परफॉर्म करके इसके अंदर का कुछ डेटा मैनिपुलेशन कर सकते हो। तो I think so writing the command से तो GUI के ऊपर काम करना बेटर रहेगा। तो इसीलिए हम लोग को क्या पढ़ना है, टी किंटर। ओके, किंटर भी कहा जाता है। And Tkinter library is use for GUI, मतलब ग्राफिकल यूजर इंटरफेस बनाना है अगर पाइथन के अंदर तो आप लोग किंटर लाइब्रेरीज यूज करते हो। ओके, अब किंटर लाइब्रेरी एक फास्टेस्ट वे है और ईजीएस्ट वे है बोल सकते हो GUI application बनाने के लिए, ये तो थियरी है, दैट्स इट। अब किंटर के साथ काम करने के लिए आपको सिंप्लीफाई क्या करना पड़ेगा, सबसे पहला तो आपको किंटर लाइब्रेरी का नॉलेज गेन करना पड़ेगा, तो ही ये काम सिंप्लीफाई हो पाएगा। सिंपली इसे इंप्लीमेंट करने के लिए हम लोग सबसे पहला क्या करेंगे, किंटर लाइब्रेरी को क्या करेंगे, इंपोर्ट करेंगे। इंपोर्ट करने के बाद क्या करेंगे, you are just going to create a main window, जिसको हम लोग कंटेनर कहते हैं, वो क्रिएट करेंगे एंड लूप इट करेंगे। अभी लूप इट है ना, जरूरी तब होता है जब हम लोग मॉड्यूल बनाते हैं। कभी मॉड्यूल हम लोग ये सारा चीजें करेंगे, लेकिन अभी फिलहाल के लिए मॉड्यूल के अंदर नहीं करने वाले। ओके, हम लोग डायरेक्टली इसको टाइप करेंगे in your shell and then you are going to work with it, that's it. So सबसे पहला चालू कर देते हैं अपना काम, तो इंपोर्ट कर लेते हैं tkinter. Okay, that's it. Now when you import कर लिया है किंटर को, तो मैं यहाँ पे कुछ ऑब्जेक्ट बनाता हूँ T, that's it. Then I am say T is initialize with Tkinter के अंदर का एक क्लास जिसका नाम है capital T K. Okay, so is asking me for the screen name, base class name, class name tk, but हम लोग को इसकी कुछ देने की ज़रूरत नहीं है अभी फ़िलहाल के लिए। Just I have created it. आपको एक सिंपल सा सामने एक कंटेनर या फ्रेम दिखाई दे रहा है, that is nothing but Tkinter frame, that's it, it's pretty simple. Now the thing is that कि टी डॉट, जैसे मैं बोलता हूँ कि भाई यार इस फ्रेम का ना जियोमेट्री है ना चेंज कर दे, सो बोलता हूँ जियोमेट्री कैसा करना है जियोमेट्री, बोला कि अरे जो डिफॉल्ट साइज आया ना ठीक है, no problem is there, but 300 by 300 करेगा तो मजा आएगा। Okay, so let's pass is a string, let's hit enter, so you will able to see कुछ जियोमेट्री इफेक्ट हो गया है। ओके, then T dot अल से मेरे को टाइटल भी चाहिए, यहाँ पे कुछ तो लिखकर आना चाहिए, तो मैं लिखता हूँ टाइटल एंड टाइटल में लिखता हूँ my first frame.
Okay, so it's written right here. Okay, now the thing is that इतना सब कुछ तो सही सही समझ में आ गया है कि हम लोग इसके साथ कैसे काम कर सकते हैं, और हम लोग को ये भी देखना है कि ये फ्रेम के और क्या-क्या प्रॉपर्टीज है, और कैसे प्रॉपर्टी नहीं बोल सकते, मेथड्स है। सो टी डॉट लिख के कंट्रोल स्पेस दबा दोगे तो आपको प्लेंटी अमाउंट ऑफ चीज़ें यहाँ पे दिखाई दे रही है। ओके, अब ये सब कुछ करते वक्त हम लोग को एक चीज़ के ऊपर ध्यान देना है। ओके, सी सिंपल है, डिफिकल्ट तो है ही नहीं। यहाँ पे बहुत सारी प्रॉपर्टीज है, बहुत सारी। ओके, इतनी सारी प्रॉपर्टीज को याद रखना तो पॉसिबल है नहीं। ओके, लेकिन आपको कैसे पता चलेगा कि मेरा जो फ्रेम है उसका ये क्या है, स्टेट क्या है? <clears throat> सो, अभी ये स्टेट क्या दिखा रहा है, नॉर्मल। अभी मैं इसको मिनिमाइज कर देता हूँ। अभी क्या बता रहा है, आइकॉनिक। ओके, इसका मतलब ये आइकन बन गया है, श्योर। और अभी मैं क्या करता हूँ, इसको वापस नॉर्मल स्टेट पे लाता हूँ तो मेरे को समझ सकता है कि ये नॉर्मल स्टेट के ऊपर है। अभी कैसा होता है कि इसको हम लोग बैकग्राउंड कलर दे सकते हैं, लेकिन बैकग्राउंड कलर देने के लिए टी डॉट बैकग्राउंड नाम का चीज़ नहीं है। ओके, सो बैकग्राउंड एक ऑप्शन है। बैकग्राउंड क्या है, ऑप्शन है। तो वो ऑप्शन को अगर आपको एक्सेस करने का रहेगा तो you have to use config. Config के अंदर आपको लिखना पड़ेगा बीजी, या फिर आप बैकग्राउंड पूरा लिख सकते हो। ये BG is a short form for it. कैसा बैकग्राउंड चाहिए, तो मैं बोलता हूँ कि येलो, दैट्स इट। तो येलो बैकग्राउंड आप लोगों ने सेट कर दिया। किसे, आप टिंकर के फ्रेम को पूरा सेट कर रहे हो, दैट्स इट। ओके, अब क्या हो जाता है कि आप लोग ने इतना सारा चीज़ें किया, आप लोग ने ये सारा चीज़ें सेट किया, all this things you are able to see. Now the thing is that कि ये सारा चीज़ें करते वक्त आपको ऐसा लगा रहेगा कि अभी बहुत हो गया काम जाम, okay let's close it. So I am just going to use T dot destroy. Okay, तो डिस्ट्रॉय कर दूंगा तो काम खत्म हो जाएगा। ओके, अब मैं क्या करता हूँ कि इसको क्या कर देता हूँ, आइकनिफाई कर देता हूँ, और यहाँ पे लिखता हूँ डी आइकनिफाई, आ गया ऊपर। ओके, सो अगर मैं बोलता हूँ टी डॉट आइकनिफाई, इससे क्या हो जाएगा, ये मिनिमाइज हो जाएगा। So these are the things which you can work with your T K, मतलब your Tkinter libraries. Okay, अगर अगर मुझे लगा ही है कि यार इसको डी आइकनिफाई करना है तो डी आइकनिफाई कर दो, it depends upon you. So you can do it in this way कि अगर मेरा ये, uh, मैक्सिमाइज रहेगा या नॉर्मल स्टेट में रहेगा तो उसे मिनिमाइज कर दे। तो ऐसा लिखने का रहेगा तो if else condition लिखना है और कुछ नहीं, सिंपल है, ठीक है। इफ क्या लिखोगे, टी डॉट स्टेट, Okay, that's it. जब टी डॉट स्टेट लिखोगे तो आपको क्या मिलने वाला है कि उसका स्टेट क्या है, और उस स्टेट के हिसाब से आप अपना काम करोगे। प्रिंट, ओके, स्टेट अगर नॉर्मल रहेगा तो so is equals to normal, so मैं बोलूंगा नॉर्मल है। एल्स पार्ट मैं बोलूंगा प्रिंट नॉट नॉर्मल। सो ये नॉर्मल है, मिनिमाइज कर दो इसको, देन लेट्स हिट एंटर। ये क्या बोल रहा है, नॉट नॉर्मल। सो ऐसे करके हम लोग कुछ खेल सकते हैं और कुछ मज़ेदार चीज़ कर सकते हैं। सो डी आइकनिफाई कर दिया, that's it, and T dot destroy कर दिया, अपना काम खत्म। मतलब अब मेरा टी के डिस्ट्रॉय हो जाएगा। So this is how you are going to work with it. Now you are going to say T dot de-iconify, बोलेगा अरे भाई डिस्ट्रॉय कर दिया तूने चीज़ को, तो अभी इसको जिंदा कैसे कर सकता है? Are you getting it? So destroy it means it's gone. Sure. So this is how you are going to work with whom? You are going to work with your Tkinter window. Okay, so ये हमारा तरीका होता है इसके साथ काम करने का। अभी इसके कुछ ऑप्शंस हम लोगों ने देख लिए थे, title, geometry, BG. Okay, so it depends upon you how you are going to work with it. These are something some options of it. And then हम लोग को अगर इसके अंदर कुछ चीज़ें ऐड करनी हो, विगेट्स ऐड करने हो, तो क्या करोगे? तो विगेट्स क्या मतलब क्या होता है कि आप लोग सिर्फ इतना ही नहीं रखने वाले। ओके, आप पहला चीज़ क्या करोगे, इंपोर्ट तो कर लिया है, ठीक है। देन नेक्स्ट चीज़ क्या करोगे, टीके का ऑब्जेक्ट बना लिया, चलो अपना तो काम हो गया। अब क्या करने क्या है, मुझको किंटर के अंदर से मुझे एक चीज़ लेना है जिसको हम लोग लेबल बोलते हैं, एल बी वन। मैं एल बी वन ऑब्जेक्ट बना दिया और यहाँ पे मैं एक लेबल लिख रहा है। ओके, सो लेबल क्लास का मैं ऑब्जेक्ट बनाया L B one. So it's pretty simple. अभी क्या करता हूँ मैं, इसको एक टेक्स्ट देता हूँ। टेक्स्ट मतलब जो उसके बारे में दिखाई देखा, मैं बोलता हूँ हेलो फ्रेंड्स। ओके, हो गया इतना। Then I am just going to, इतना लिखने के बाद भी हम लोग को ये प्रिंट तो इसके ऊपर होने वाला है नहीं, क्योंकि मुझे सबसे पहला पैरेंट देना पड़ेगा कि भाई यार ये लेबल दिखेगा ज़रूर, लेकिन कहाँ पे, तो इस फ्रेम के ऊपर। सो इस फ्रेम का क्या ना, नाम है, तो बोलता T. So that's it, T is an object of it बोल दिया, लेकिन दिखाई दे रहा है क्या? दिखाई देगा भी नहीं। ये सिर्फ बता दिया आप लोगों ने कि ऐसा लेबल उसके ऊपर दिखना चाहिए, लेकिन दिखेगा तब जब आप लोग उसको मेथड्स के थ्रू पैक करो, ग्रिड में डालो या प्लेस करो। पैक करो मतलब वो डायरेक्टली इन बिटवीन आ जाएगा कहीं पे भी। ओके, मतलब एक्चुअली ये मिडल में ही आता है। ओके, उसके पैक के कुछ और भी चीज़ें हैं वो आगे जाके समझेगी। ग्रिड मतलब रोज एंड कॉलम्स में आप डिवाइड कर सकते हो। प्लेस मतलब आप लोग प्रॉपर उसको पोजीशन पे डाल सकते हो। ओके, अभी तो अपने पास तो एक ही है तो इतना कुछ सोचने का ज़रूरत नहीं है। सो, पहला तो पैक ही देख लेते हैं। ओके, एल बी वन को बोलता हूँ भाई पैक कर दे। Now you will able to show. देखा हेलो फ्रेंड्स दिखाई दे रहा है। अभी ये हेलो फ्रेंड्स लिखने के बाद ये ऐसा श्रिंक क्यों हो गया? The reason was that whenever you created your Tk class का ऑब्जेक्ट, उस समय पे आपने ज्योमेट्री सेट किया था क्या? नहीं। तो उसने बाय डिफॉल्ट जो आया था वो दे दिया, लेकिन जब पैक करने को गए एट that time उसने श्रिंक करके जो मिनिमम कंपोनेंट्स है उसके अंदर उसका साइज ले लिया। अभी ले इसके अंदर में जियोमेट्री सेट करते हैं। तो जियोमेट्री, तो जियोमेट्री सपोज मैं रखता हूँ two hundred comma, into two hundred. So अभी क्या बोल रहा है ये भाई, यार बैड जियोमेट्री है टू हंड्रेड इंटू टू हंड्रेड, तो यह एक्स यहाँ पे कैपिटल लिख दिया मैंने इसलिए, ठीक है श्योर। अभी यहाँ पे समझ में नहीं आ रहा है यार हेलो फ्रेंड्स का ये पूरा हेलो फ्रेंड्स है क्या इतना ही हेलो फ्रेंड्स है। तो वहाँ पे हम लोग क्या कर सकते हैं कि हम लोग हमारा लेबल का ऑब्जेक्ट यूज़ करेंगे और उसको बोलेंगे भाई तेरा फोरग्राउंड क्या है। अभी यहाँ पे फोरग्राउंड या फिर बैकग्राउंड लिखने के लिए हम लोग को कोई भी ऐसा मेथड नहीं है, तो हम लोग को कॉन्फिग यूज़ करना पड़ेगा। कॉन्फिग के थ्रू हम लोग को बताना पड़ेगा भाई कौन सा प्रॉपर्टी है तेरा या फिर कौन सा ऑप्शन है तेरा। तो मैं बोलता हूँ कि background B G is equal to कौन सा कलर देते हैं इसको, तो हम लोग रेड दे देते हैं, ये रेड अच्छा नहीं दिखेगा आई थिंक सो, येलो दे देते हैं। So that's it. Okay, so ऐसे करके आप लोग ने उस लेबल को वहाँ पे चिपका डाला, ठीक है। अब क्या होता है कि लेबल को यहाँ पे आप लोगों ने चिपका डाला, अभी लेबल के साथ कुछ चेंजेस करना हो तो करना चाहिए ना, मतलब हेलो फ्रेंड्स लिख कर आया तो मैं हेलो एनिमीज भी लिख सकता है। तो L B one dot config, okay, text नाम का चीज़ आपको यहाँ पे डायरेक्टली तो मिलने वाला है नहीं, तो आप लोग क्या करोगे, कॉन्फिग, कॉन्फिग लिखने के बाद क्या चेंज करना चाहते हो, टेक्स्ट, टेक्स्ट क्या चेंज करना चाहते हो, तो हेलो, हाँ हाँ हाँ, दैट्स इट। तो check it out. So this is how you are going to work with it. If you want to remove this, कुछ ज़्यादा तकलीफ लेने की ज़रूरत नहीं है, एल बी वन लिख देना और बोल देना रिमूव, राइट। लेकिन रिमूव नाम का चीज़ है ही नहीं, ओके। तो यहाँ पे अगर मैं बोलता हूँ कि रिमूव नाम का चीज़ नहीं है तो यहाँ पे क्या रहेगा, डिस्ट्रॉय।
Are you getting it? It's called as destroy. So destroy बोलते ही ये निकल जाएगा, सिंपल। तो ऐसे करके हम लोग क्या करते हैं मालूम है कि हम, हम हमारा टिंक की टी किंटर, यार क्या कहते हैं इसको, टी किंटर, किंटर भी बोल सकते हो, पर याद रखो यार Tkinter, it depends upon you how you spell it out. Okay, लिखना टी किंटर, दैट्स इट। अभी वापस क्या बता रहा हूं मैं कि आप लोग जब इसके साथ काम करोगे उस समय पे ये चीज़ शेल में रन करने वाले नहीं हो, आप एक स्क्रिप्ट बनाओगे, राइट। तो चलो इसको बंद कैसे करते हैं, मतलब मेरे फ्रेम को ही बंद कर देते हैं यार। तो T dot what you are going to do, T dot destroy, तो ये डिस्ट्रॉय क्या कर देगा, is going to destroy the frame, that's it. Let's go to file, let's create a new file, और इस न्यू फाइल के अंदर मैं लिखता हूँ import tkinter and then, अरे यार बहुत यार बहुत बार लिख दिया ये, मैं अभी अब लिखता हूँ from tkinter import all, all मतलब asterisk, your work is done. Okay, then I will directly write कि यार ऑब्जेक्ट कौन है, तो बोलता है कि t is equals to, अभी टी किंटर लिखने का जरूरत नहीं है, डायरेक्टली मैं लिख देगा टी के, क्योंकि ये डायरेक्टली एक्सेस हो जाएगा। देन टी को मैं बोलता हूँ कि भाई यार इसको अपन जियोमेट्री देते हैं। ओके, तो जियोमेट्री 400 300 बस है ना, 300 इंटू 300। Then T dot geometry के बाद में मैं क्या करता हूँ, जियोमेट्री तो सेट हो चुका है, अभी इसको टाइटल दे देते हैं, टाइटल दे देते, क्या नाम देंगे, hi, this is frame. Okay, that's it, your work is done, right? Let's save it, basic GUI. Okay, let's run it. So run कर दिया, आपके पास आपका आउटपुट आ गया। Are you able to see this? Okay, लेकिन इसको रनिंग स्टेट पे रखने के लिए, ओके, इसको रनिंग स्टेट पे रखने के लिए हम लोग यूजुअली इसको लूप में रखते हैं। ओके, तो फिलहाल के लिए मैंने इसको तो बंद कर दिया है, कोई इशू नहीं है। ओके, सो यहाँ पे आपको क्या दिखाई दे रहा है, we are working into the shell, right? So it's a pretty simple thing कि ये शेल में काम कर रहा है, so we don't have to worry about it. लेकिन कभी भी याद रखना कि T dot I can say main loop अगर आप लिखोगे तो वो चलते ही रहेगा। ओके, आपको बोलते हैं ना कि ये खुद ब खुद बंद नहीं होगा। ये कब होता है कि आप उसको डायरेक्टली जब रन करते हो ना इस स्क्रिप्ट को, तो स्क्रिप्ट रन करने को लेता है और वो ओपन हो जाता है आपका विंडो और बंद भी हो जाता है। ओके, ऐसा चलता है ये। एट दैट टाइम अभी मैंने यहाँ पे एक फ्रेम बना लिया, उसके अंदर मैंने टाइटल दे दिया, जियोमेट्री दे दिया, उसका बैकग्राउंड भी देता हूँ, तो टी डॉट कॉन्फिग कर देता हूँ।
उसका BG क्या कर देगा, so it's green. Okay, then let's add a label, L A, I can say LB1 is equals to label. Directly लिख सकता हूँ मैं क्योंकि मैंने from Tkinter import star लिखा है। अभी लेबल के ऊपर टेक्स्ट जो कुछ भी रहेगा मैं बोलता हूँ hello, that's it. Okay, then background मैं यहीं पे देने वाला हूँ, background is nothing but yellow. Okay, and foreground is nothing but red, अच्छा दिखेगा उसके ऊपर। Okay, then I want this label on my main thing. Then let's pack it, lb1 dot pack. Okay, so now what is going to happen, this label is going to get displayed on my frame. That's it. Sure. So this is how you are going to work with your simple GUI components. Okay, so you got an idea कि GUI के साथ कैसे काम करते हैं. That's it, और कुछ नहीं है।